नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? seven chakra bracelet कैसे पहनना है, कब पहनना है, क्या अफर्मेशंस हैं, क्या इसको पहनना ज़रूरी ही है, आज इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आए मेरे पास में जब मैंने seven chakra bracelet का वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर किया। तो यहाँ पर मैंने seven chakra bracelet ही पहना हुआ है। अब मैं आपको यही दिखा देती हूँ कि आपको ये कैसे पहनना है। आपको इसको आते ही धोने की, क्लीन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे ही ये आपके पास में आता है बस आपको सिंपली इसे निकालना है और पॉजिटिव होकर के अपने माइंड को शांत करते हुए एकदम अच्छे से अच्छा अच्छा फील करते हुए अगर आपको ये अफर्मेशन देना चाहते हैं तो ये दे सकते हैं। मेरे सेवन चक्रास, मेरे सारे के सारे चक्रास बैलेंस्ड हैं, क्लीन हैं एंड हील्ड हैं। इस तरीके से आप बोल करके या फिर नहीं भी बोलेंगे चलेगा, आप सिर्फ पॉजिटिव भी हैं, आपको बस फील करते हुए इसको आराम से पहन लेना है। कब पहनना है? एनी टाइम, आप इसे कभी भी पहन सकते हैं। क्या हम इसे उतार करके रख सकते हैं? यस, आप इसे उतार करके रख सकते हैं। बस एक ही चीज का ख्याल रखिएगा, ये आपके चक्रास की हीलिंग के लिए या आपकी एनर्जी को एब्सॉर्ब करने वाले हैं, तो आपको इसको किसी और को नहीं देना है पहनने के लिए, आपको इसको पर्सनल यूज के लिए ही रखना है। और इसे पहनना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसके बिना क्या चक्रास पर काम नहीं होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने इसको पहने बिना ही मेडिटेशंस के थ्रू और, अ, कुछ कोर्सेज के थ्रू, चीजों के थ्रू अपने चक्रास को healed and clean and balance किया था। एक्टिवेशन प्रोसेस पर भी मैं गई हुई हूँ, तो इसके बिना ही गई हूँ, इसकी कभी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन जब मैंने इसको लिया, पहना, बनाया, चार्ज किया, तो मैंने ये चीज़ नोटिस की, यस ये हेल्प करता है, इसीलिए मैं आप लोगों के सामने इसको लेकर के आई। हमारी तरफ से जो आपको, अ, क्रिस्टल का ब्रेसलेट मिलता है, seven chakra bracelet मिलता है, वो हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल होता है, आपको विद सर्टिफिकेट मिलता है, साथ में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा कि यह हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है। अगर आप हमसे लेना चाहते हैं तो आपको जो नंबर होगा उसे कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको वो नंबर मिल जाएगा, कम्युनिटी में भी आपको वो नंबर मिल जाएगा। इसको लेना कंपलसरी नहीं है, बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। सिर्फ अगर आप अपनी हेल्प के लिए थोड़ा सा मेडिटेशन करते हुए, अपने आप को हील करते हुए, पॉजिटिव अफर्मेशंस देते हुए भी अपने ऊपर काम करते हैं तो बिल्कुल आपके ऊपर काम हो जाता है। लेकिन अगर आप थोड़ी सी मदद लेना चाहते हैं तो यह आपकी मदद कर देता है। हमारी तरफ से यह हंड्रेड परसेंट चार्ज मिलता है, आपको इसको बार बार चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन हाँ, आप इसे फुल मून पर चार्ज कर सकते हैं। कैसे क्रिस्टल्स को चार्ज करना है मैं इसके ऊपर डिटेल में अलग-अलग क्रिस्टल्स के ऊपर अलग-अलग वीडियो शेयर कर दूंगी। अगर आप वो देखना चाहें तो प्लीज आप उसे देख सकते हैं और आप उसे फॉलो भी कर सकते हैं। अदरवाइज इसको ऐसे बार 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 हर महीने, हर दो महीने में इस तरीके से क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ़ ये आपकी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। हम वो नेगेटिव एनर्जी को बाहर निकलवाते हैं। उसके लिए आप इसे पाँच मिनट के लिए टैप वाटर के नीचे, रनिंग जो टैप वाटर होता है उसके नीचे भी रख सकते हैं और फील कर सकते हैं कि आपकी नेगेटिव एनर्जी बाहर निकल रही है। उसके बाद आप फुल मून में इसको रख भी सकते हैं, किसी बाउल में पानी डाल करके फुल मून में आप रख के पहन सकते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि जो चार्जिंग का वीडियो होगा ना कि कैसे चार्ज किया जाता है, उसे मैं अच्छे से डिटेल में कवर करते हुए आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँगी। अलग अलग क्रिस्टल के लिए भी मैं शेयर कर दूँगी ताकि आप लोगों को मदद मिल जाए, ठीक है? तो ऐसा कुछ नेसेसरी नहीं है कि तुरंत बस मिला और बस आप लग गए चार्ज करने के लिए। नहीं, ये इतना ज़्यादा चार्ज है कि अगर आप इसे नहीं भी चार्ज करेंगे ना तो भी आपको इसकी एनर्जी फील होनी शुरू हो जाएगी। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस थे जो लोग मुझसे पूछते रहते हैं, किस हाथ में पहनना है, ये भी एक क्वेश्चन आता है। आप जिस भी हाथ के लिए कंफर्टेबल हैं, आप उस हाथ में इसे पहन सकते हैं। कुछ ऐसा नहीं है कि आपको राइट हैंड में ही पहनना है, लेफ़्ट हैंड में ही पहनना है। इसका बस एक ही मकसद है कि आपकी बॉडी के साथ में टच होना चाहिए, बस। आप किसी भी हैंड में इसको पहन सकते हैं। बहुत ज़्यादा सोचिए मत, बस इतना सोचिए कि आपको पॉजिटिव रहना है, क्रिस्टल्स आपकी मदद करेंगे, आपकी बॉडी के साथ में बस वो टच रहने चाहिए और ये आपकी हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी चीज़ में परेशानी हो रही है, आप खुद की हेल्प नहीं कर पा रहे हैं, आपको हीलिंग की ज़रूरत है, तो वहाँ पर थोड़ी बहुत हीलिंग में ये आपकी मदद कर देते हैं। तो ये बस हेल्प के लिए है। बेसिक जो काम होते हैं वो आपको अपने ऊपर करते रहने चाहिए, लाइक मेडिटेशन करने चाहिए, अफर्मेशंस देने चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, अपने ऊपर जितना ज़्यादा हो सके काम करने चाहिए। और इनकी अगर आप मदद लेना चाहें तो फिर आप साथ में इसकी मदद ले सकते हैं। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.